फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चनल दोस्तो आज हम बात करेंगे डाक्टर रिगविद ब्रांड की बायो कम्बिनेशन 17 नमबर के बारे में ये दवा क्या है? किस बीमारी में हम इसे यूज कर सकते हैं? ये कैसे काम करती है? इसके साइड इफेक्ट्स क्या है? और हमें कितने कितने डोजेश लेने चाहिए? बायो कम्बिनेशन 17 के बारे में पूरी जानकारी के लिए बने रही है मेरे साथ मैं डॉक्टर रभी आपका अपने यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तो बात करेंगे हम यहाँ पर BC-17 के बारे में दोस्तो यह डाक्टर रिगवेग ब्रांट की एक कमपनी है जो जर्मन की एक जानिवानी कमपनी है BC-17 टेबलेट के फौर में आती है इसमेडिसिन का यूज पाइल्ज के कैसं में कीया जाता है पाइल्ज कैसा भी हो यह बहुत अच्छा का म करती है इसमेडिसिन पाइल्ज के ट्रिटमेंट में यूज की जाती है और इसके साथ साथ दोस्तों अगर फिसर है उसमें भी ये मेडिसीन बहुत अच्छा काम करती है जिसे हम भगंदर के नाम से भी जानते हैं और इसके साथ साथ अगर कमरदर्द हो रहा है तो इस कंडिशन में भी ये मेडिसीन बहुत अच्छा काम करती है mostly ये medicine piles के cases में बहुत अच्छा work करती है दोस्तो side effect के बारे में बात करें तो इस medicine का कोई भी side effect नहीं होता है 0% side effect है लेकिन दोस्तो अगर कोई भी medicine limit में ली जाती है तो उसका कोई भी side effect नहीं होता है अगर limit से ज़्यादा उस medicine का use किया जाता है तो हर एक चीज का side effect देखने को मिलेगा आपको अगर doses के बारे में बात करें तो ये medicine tablet के form में आती है जैसा कि आप देख सकते हैं अच्छे से दिखनी रहा है मैं आपको side में picture लगा दूँगा आप अच्छे से देख लिजेगा टैबलेट के form में आती है इसकी चार चार टैबलेट दिन में तीन बार लें खाली पेट आपको बहुत अच्छा result देखने को मिलेगा अगर बच्चों में है आप बच्चों में अगर पाइल्स की सिकायत है तो इस medicine की दो दो गोली सुबह साम बच्चों को दें आपको बहुत अच्छा result देखने को मिलेगा इन सॉट में कहें तो BC70 नमबर किसी भी प्रकार की पाइल्स में यूज कर सकते हैं चाहे वो ब्लीडिंग पाइल्स हो चाहे ब्लाइंड पाइल्स हो फिसर के केसेज में भी इस medicine का यूज कर सकते हैं और बैके के केसेज में भी इस medicine का यूज कर सकते हैं अगर कंपोजीशन की बात करें तो इस medicine की कलकेरिया फ्लोर 3x कलकेरिया फॉस 3x कलकेरिया फॉस जो होता है कैल्सिम की कमी को दूर करता है और फेरम फॉस काली मियूर 3x इस medicine में डाल कर बनाए गए हैं तो दोस्तों यह है BC17 बायो क इसके treatment में किया जाता है कि पाइल्स हो चाहे ब्लेडिंग पाइल्स हो चाहे ब्लाइंड पाइल्स हो फुनी हो या फिर बादी हो फिसर हो या फिर बैकेक के केसिस में भी इस medicine का किया जाता है BC17 के बारे में अगर आप समझ गए होंगे तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मैं ऐसे ही होमेपेथिक से रिलेटेड नौलेज़ेवल वीडियो आप लोग के लिए लाते रहता हूं दोस्तों आज के लिए वसे इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार